Hello everyone, once again welcome back on your YouTube channel Dangi Academy. बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Dangi Academy पर। इस एकेडमी पर आपको नीट एग्जाम से रिलेटेड, नर्सिंग एग्जाम से रिलेटेड सारे अपडेट लगातार मिलते रहते हैं। तो जो भी कैंडिडेट चैनल पर नए हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ऑल नोटिफिकेशन को ऑन करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। जो भी नए अपडेट आए, नई इन्फॉर्मेशन आए, उसके वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपके पास में पहुंच जाए। तो आइए आज देख लेते हैं क्या नए अपडेट आया है। जिन भी बच्चों ने फर्स्ट राउंड काउंसलिंग करवाई थी या उनका उनको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है या उनका नाम नहीं आया है या उनके पास अलॉटमेंट लेटर नहीं आया है, तो उन सभी को सेकेंड राउंड काउंसलिंग का इंतज़ार था, या जो बच्चे रह गए थे जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग नहीं करवा पाए थे या उनका नाम नहीं आ पाया है, तो देख लेते हैं। क्योंकि आज इनकी जो लिस्ट है वो आ चुकी है। आप लोगों को मॉर्निंग से ही इंतज़ार था, बट मॉर्निंग में लिस्ट नहीं आ पाई थी। तो मैं आपको लेकर चलती हूँ ऑफिशियल अपडेट पर कि क्या नया अपडेट है। तो वीडियो को पूरा देखिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिए। तो आपको आना है आपके मोबाइल, लैपटॉप, पीसी जो भी आपके पास में अवेलेबल है उसकी स्क्रीन पर, और वहाँ पर आपको एमपी ऑनलाइन पर जाना है। ये पूरी प्रोसेस वैसी ही है जैसे अभी तक आप करते आए हैं। तो वहाँ पर आपको एमपी ऑनलाइन खोलना है और उसके बाद जाना है नागरिक सेवाओं में, और उसके बाद जाना है आपको काउंसलिंग। काउंसलिंग पर क्लिक करने के बाद में वही प्रोसेस सेम रिपीट करना है। डीएमई पर क्लिक करेंगे। डीएमई पर रिपीट करने के बाद कुछ इस टाइप की स्क्रीन आपके सामने आएगी। फिर आपको जाना है यहाँ पर आपकी नर्सिंग काउंसलिंग में। नर्सिंग काउंसलिंग पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो अभी तक आपको क्या दिखाई दे रहा है, जो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग थी उसमें जो भी बच्चे थे, जैसे चौदह से अट्ठारह की जो डेट आई थी, बाद में जो डेट इंक्रीज़ हो गई थी, पहले चौदह तक की डेट थी, उसके बाद में इंक्रीज़ करके इसको अट्ठारह तक कर दिया गया था। उस लिस्ट को अब यहाँ से हटा दिया गया है। देखिए आपको स्क्रीन पर ये कहीं पर भी देखने को नहीं मिलेगा। अब आपको यहाँ पर डायरेक्ट दिखाई दे रहा है duplicate receipt of registration and choice filling, ये यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और उसके बाद में आएगा remaining vacancy for MOP UP round four of BSc nursing course 2020, 19/7/2021 का ये अपडेट आया है। इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे तो ये आपके सामने खुलकर आ जाएगा remaining vacancy for MOP UP round four BSc nursing course. तो कितनी किस किस कॉलेज में वैकेंसी है, जैसा कि आप लोगों की कमेंट्स आ रही थी कि मैम वीडियो बना दीजिए किस किस कॉलेज में। तो देखिए कुछ जो इन्फॉर्मेशन निकाली थी मैंने, दो चार कॉलेज की इन्फॉर्मेशन आई थी, लेकिन यहाँ पर जैसे जो रीवा का कॉलेज था और ग्वालियर का कॉलेज था, इसकी इन्फॉर्मेशन मेरे पास नहीं आई थी, इसलिए मैंने आपको वीडियो प्रोवाइड नहीं करवाया, क्योंकि एक एक सीट की बहुत ज़्यादा वैल्यू होती है और मैं नहीं चाहती थी कि आपके पास कोई भी किसी भी प्रकार की गलत इन्फॉर्मेशन मिले। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस कॉलेज में कितनी सीटें हैं। आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं या इसको पूरा फॉर्मेट को डाउनलोड करके भी आप देख सकते हैं कि कहाँ पर कितनी वैकेंसी है अभी भी बची हुई है। तो देखिए पच्चीस पच्चीस सीटें यहाँ पर, पच्चीस सीटें आपकी भोपाल में हैं वैकेंट सीट, ग्वालियर में भी पच्चीस सीटें हैं और इंदौर में काफ़ी सारी सीटें अभी भी वैकेंट है, फोर्टी थ्री।
जबलपुर में है आपकी 29, रीवा में है 12 और सागर में है आपकी 21, यानी टोटल 155 सीटें अभी भी खाली हैं। और ये बता दिया गया है कैटेगरी वाइज, जो कि आप लोगों की कमेंट आई थी तो मैंने आप लोगों को बता दिया था कि ऐसा कुछ वीडियो आ रहे थे कि इस बार मेरिट वाइज होगा। तो देखिए ऐसा तो कभी भी कितनी भी वैकेंसी आई है कहीं पर भी ऐसा नहीं हुआ है कि डायरेक्ट मेरिट वाइज देख लिया जाए। जो कैटेगरी की रैंक है उसको हमेशा ही माना जाता है, और चाहे वो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग हो या सेकेंड राउंड काउंसलिंग हो, तो यहाँ पर भी कैटेगरी के अकॉर्डिंग ही यहाँ पर आपका कट ऑफ जाने वाला है। तो इसको आप देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट भी आप इसका ले सकते हैं। इसके बाद देख लेते हैं कि कौन-कौन से बच्चे हैं जो कि एलिजिबल हैं फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में, उनका नाम नहीं आ पाया था और अब सेकेंड राउंड काउंसलिंग वो करवा सकते हैं। तो फर्स्ट राउंड काउंसलिंग जब हुई थी तो मैंने आप लोगों को यही कहा था कि यदि आपके बहुत ज़्यादा कम मार्क्स हैं तो आप मत पार्टिसिपेट कीजिए, और यदि बहुत अच्छे नंबर हैं तो आप गवर्नमेंट का वेट कर सकते हैं। फिर भी आप लोगों ने मुझसे पूछा था कि मैम गवर्नमेंट की कब आएगी, तो देखिए थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है लेकिन आएगी। ऐसा नहीं है कि उसको बंद कर दिया जाए या गवर्नमेंट की काउंसलिंग नहीं करवाया, ऐसा नहीं हो सकता। होगी, कुछ दिनों आपको वेट करना पड़ सकता है। तो देखिए 79 मार्क्स यहाँ पर दिए गए हैं। अब जिन बच्चों ने एडमिशन ले लिया है उनके नाम यहाँ पर नहीं आएंगे। तो आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा पेज है, तो आप अपने मोबाइल फ़ोन में या आपके पास जो भी अवेलेबल है उसमें इसको डाउनलोड करके देख सकते हैं। रोल नंबर वाइज या अपने नाम वाइज भी आप लिस्ट में अपना नाम चेक कर सकते हैं। तो जो भी बच्चे अब रिमेनिंग बच गए हैं उन सभी का यहाँ पर नाम दिया हुआ है। तो देखिए ऐसा नहीं है, कुछ चैनल्स पे ये बताया गया था कि जिन्होंने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन करवाया है सिर्फ वही एलिजिबल है, ऐसा नहीं है। देखिए यहाँ पर जो भी बच्चे अभी बचे हैं यहाँ पर देख सकते हैं आप, 5 नंबर तक भी यहाँ पर बताया गया है, तो वो सभी एलिजिबल है यहाँ पर। तो जो भी बच्चे अभी बच गए हैं या जिनकी इच्छा है सेकेंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करने की, बहुत ज़्यादा सीटें तो नहीं है, बट फिर भी मैं आपको बता चुकी हूँ कितनी सीटें यहाँ पर खाली हैं। तो आप जिनके फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में नहीं हो पाया वो ईज़िली अप्लाई कर सकते हैं और अपना एडमिशन यहाँ पर ले सकते हैं। तो ज़्यादा दिन अब इस बार नहीं दिए गए हैं, तो आप जो भी इसमें अप्लाई करना चाहते हैं जल्दी से 3 दिन दिए गए हैं, फटाफट से अप्लाई कर दीजिए ताकि आपको कॉलेज अलॉट हो जाए। और जिन बच्चों के काफ़ी अच्छे मार्क्स हैं वो गवर्नमेंट का वेट कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए। इसके बाद भी यदि आपको कोई डाउट हो तो मुझे कमेंट कीजिए, मैं कोशिश करती हूँ, बट कमेंट काफ़ी सारी हो जाती हैं, तो जो कमेंट सेम रहती हैं मैं एक या दो का आंसर दे सक दे देती हूँ, तो आप वहाँ पर जाकर भी उनके आंसर देख सकते हैं। सेम कमेंट के बार बार आंसर देने से अच्छा है मैं किसी एक बच्चे दो बच्चे के आंसर्स दे दूँ तो आप उनके आंसर देख सकते हैं। जिनके क्वेश्चंस डिफरेंट रहते हैं मैं कोशिश करती हूँ कि उनके ज़रूर आंसर मैं वहाँ पर दे पाऊँ, और यदि कुछ बच्चों के आंसर्स नहीं दे पाती हूँ तो उसके लिए सॉरी। और बहुत ज़्यादा कमेंट्स यदि सेम रहती है तो मैं उसका वीडियो प्रोवाइड करवाने की बिल्कुल कोशिश करती हूँ। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you, thank you so much for watching.